अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो वेलकम करता हूं मैं आपको एक बार फिर से Leading Physics के प्लेटफार्म पर, और इस प्लेटफार्म पर आपको बेस्ट लेवल की कंसेप्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से फिज़िक्स पढ़ाई जाती है। तो आज हमारा दूसरा लेक्चर है और इस दूसरे लेक्चर में इलेक्ट्रोस्टैटिक के दूसरे लेक्चर में हमने जो की पॉइंट्स मेजर देखने हैं वो क्या-क्या हो सकते हैं। उसमें सबसे पहले हमने ये देखना है कि एटॉमिक स्ट्रक्चर का Charge के साथ क्या ताल्लुक है। यानी मैं ये कह रहा हूँ कि अगर मैं एटॉमिक स्ट्रक्चर में इम्बैलेंसिंग करूँ, यानी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की इम्बैलेंसमेंट कर दूँ, तो क्या उससे Charge में कौन सी तब्दीलियाँ रूनुमा हो सकती हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव या न्यूट्रल होने में। उसके बाद फिर हम ये देखेंगे कि कंडक्ट, कंडक्टर और इंसुलेटर पर क्या इफ़ेक्ट होते हैं और किस तरह कंडक्टर या इंसुलेटर को Charge किया जा सकता है, इनमें बेसिक डिफरेंस देखेंगे। और फाइनली फिर हम ये देखेंगे कि चार्जिंग मेथड्स क्या होते हैं, किसी भी बॉडी को Charge करने के कौन से मेथड हैं। बेसिकली उसको Charge करने के तीन मेथड्स होते हैं, बाय फ्रिक्शन होता है, उसके बाद बाय कंडक्शन होता है, इसी तरह बाय इंडक्शन होता है। और फाइनली हम ये भी देखेंगे कि इस टॉपिक में इन तमाम कंटेंट से मुतालिक जितनी पॉसिबल प्रैक्टिस MCQs बन सकती हैं वो सारी हम इसमें प्रैक्टिस करेंगे। ठीक हो गया। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट है कि जिस तरह आप अब तक मेरे चैनल को काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं, बिल्कुल सेम इस तरह मुझे आगे भी आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, ताकि मैं आपके लिए इस तरह के अच्छे और कंसेप्चुअल लेवल के लेक्चर प्रिपेयर कर सकूं। और इसके लिए आपको सिर्फ इतना सा काम करना है कि आपने इस लेक-, इस लेक्चर को जिस भी सोशल मीडिया को आप यूज़ करते हैं, अगर आप व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं या आप फेसबुक यूज़ कर रहे हैं, वहाँ पे आपने शेयर करना है। और साथ ही साथ आपने अपने दोस्तों को ये चैनल ज़रूर रिकमेंड करना है और उसके साथ ही आपने अपने फैमिली मेम्बर्स को भी, जो भी आपके कोई कज़न वगैरह हैं, बहन भाई हैं जो कि फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर पढ़ रहे हैं या नाइन टेंथ में पढ़ रहे हैं, उनको ये चैनल ज़रूर रिकमेंड करें। मुझे उम्मीद है कि उनको भी ये लेक-, ये लेक्चर बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो चलते हैं हम अपने लेक्चर की तरफ। क्या एटॉमिक स्ट्रक्चर का Charge के साथ कोई ताल्लुक है? तो सिंपल सी बात है कि हम इसमें ये देखना चाह रहे हैं कि अगर कोई हमारे पास एटॉमिक स्ट्रक्चर हो तो क्या वो Charge के साथ कोई पॉसिबिलिटी रखती है, Charge के साथ इसका कोई ताल्लुक है। तो सिंपल अगर मैं एक ले लूँ, कोई भी एक मटेरियल ले लूँ, एक बॉक्स ले लेता हूँ, ये एक मैटर का बना हुआ एक बॉक्स है, मटेरियल बॉक्स है। अब इस मटेरियल बॉक्स की बात करें तो इस मटेरियल बॉक्स का जो स्मॉलेस्ट यूनिट होगा, यानी कि स्मॉलेस्ट तरीन यूनिट की बात करूं तो वो एक अप्रॉक्सीमेटली एटम कहलाएगा। फ़र्ज़ कर लें कि ये हमारे पास एक बॉक्स है और इस बॉक्स का एक स्मॉलेस्ट यूनिट की बात कर रहा हूँ। और वो स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है? वो ये सपोज कि ये एक स्मॉलेस्ट यूनिट है और मैं इस स्मॉलेस्ट यूनिट को एटम कंसीडर कर लेता हूँ। ठीक हो गया। सपोज ये एक एटम है और एटम की अगर टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर देखी जाए तो टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर ये होती है कि दरमियान में सेंटर में न्यूक्लियस होता है और उसके गिर्द ऑर्बिट रिवॉल्व कर रहे होते हैं, लेकिन एक्चुअल जो स्ट्रक्चर होती है वो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होती है। और थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग एक न्यूक्लियस के गिर्द इलेक्ट्रॉन यूँ भी रिवॉल्व कर रहे होते हैं, इस तरह भी रिवॉल्व कर रहे होते हैं और इस तरह से भी, यानी कि इस शेप के अंदर भी रिवॉल्व कर रहे होते हैं। थ्री डी स्ट्रक्चर होती है। एनी हाउ फिलहाल हम यहाँ पर आसानी खातिर टू डी स्ट्रक्चर बना देते हैं जिसके गिर्द इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे हैं और इसके सेंटर में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। न्यूट्रॉन पे कोई Charge नहीं होता है, जबकि आप जानते हैं कि प्रोटॉन पर पॉजिटिव Charge होता है। अच्छा, अब नॉर्मली डेली लाइफ की बात की जाए तो डेली लाइफ के अंदर प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन इक्वल तादाद में होते हैं नॉर्मली अगर हम देखा जाए, यानी जिस वक्त प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बराबर होंगे उस वक्त आप कहेंगे कि इस बॉडी पर कोई नेट Charge नहीं है, यानी कि इसके ऊपर जो नेट Charge है Q, नेट Charge की वैल्यू सिफर होगी, कोई there is no charge, it is neutral body. ठीक हो गया। अब किसी भी तरह इम्बैलेंसमेंट हो जाए, यानी कि इस इलेक्ट्रॉन के अंदर बैलेंस, इन इस इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के दरमियान इम्बैलेंसमेंट हो जाए। इम्बैलेंस से मुराद कि किसी भी तरह अगर हम इलेक्ट्रॉन को निकाल दें, आगे चल के पढ़ते हैं कि किस तरह हम इलेक्ट्रॉन को निकालते हैं, या किसी भी तरह इलेक्ट्रॉन इसके अंदर ऐड हो जाएं, तो याद रखें कि जिस वक्त इलेक्ट्रॉन इसमें से निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन निकलने का मतलब इसके अंदर अब प्रोटॉन की तादाद बढ़ गई है, इलेक्ट्रॉन की तादाद कम हो गई है। इट्स मीन जब प्रोटॉन की तादाद इलेक्ट्रॉन की तादाद के मुकाबले में ज़्यादा होगी तो समझ जाना है कि Charge आ चुका है और उस Charge, वो Charge कौन सा है, पॉजिटिव Charge है, सिंपल। और, और इसी तरह अगर किसी भी तरह से इलेक्ट्रॉन इसमें ऐड कर दिया जाए तो ऐड करने का मतलब अब इसमें इलेक्ट्रॉन की तादाद प्रोटॉन के मुकाबले में ज़्यादा हो चुकी है। तो समझ जाना है आपने कि जिस वक्त प्रोटॉन की तादाद इलेक्ट्रॉन से कम हो जाए तो उस वक्त आपने समझ जाना है कि इसके ऊपर as a whole net negative charge आ चुका है, जबकि जब प्रोटॉन की तादाद इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा हो तो नेट पॉजिटिव Charge आ जाएगा। सिंपल सी बात है, this is imbalance, imbalancing of proton and electron ratio, यानी जब इनकी आपस में इम्बैलेंसमेंट हो जाएगी तो कोई ना कोई Charge आ जाएगा। ठीक हो गया। अब सवाल ही पैदा होता है कि आखिर ये इलेक्ट्रॉन किस तरह इसके ऊपर आ सकता है और किस तरह नहीं आ सकता। इसके तीन मेथड होते हैं। ठीक हो गया। पहला मेथड है मेथड टू ट्रांसफ़र इलेक्ट्रॉन, यानी कि इलेक्ट्रॉन को किसी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करने के कुछ मेथड हैं। लेकिन सबसे पहला पॉइंट, यहाँ दो सवाल हैं, उन दो सवालों के बाद मैं मेथड ऑफ charging बताऊंगा। पहला सवाल ये है यहाँ हमारे पास कि क्या हम यहाँ हर वक्त यही कहेंगे कि इसके अंदर भी ये कहेंगे कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हुआ है, हम ये क्यों नहीं कह रहे कि प्रोटॉन ट्रांसफ़र हुए, ऐसा हम क्यों नहीं कहते? सिंपल सी लॉजिक है भाई, हम जो डेली लाइफ में बात करते हैं, डेली लाइफ के अंदर हम मैक्रोस्कोपिक लेवल की बात कर रहे हैं या उससे कम लेवल की अगर चले भी जाएं तो एटॉमिक लेवल की बात करते हैं, जस्ट यानी न्यूक्लियस से बाहर बाहर वाली चीज़ों की बात करते हैं। न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियस को तोड़ने के लिए और इसमें से प्रोटॉन को निकालने के लिए हमें हाई स्पीड एक्सेलरेटर चाहिए, और वो हाई स्पीड एक्सेलरेटर इतनी ज़्यादा लेबॉर्ट्री में नहीं मिलते, इसकी लेबॉर्ट्रीज बहुत बहुत कम है। जैसे एल एस सी है, लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर है, वो स्विट्ज़रलैंड सर्न में है। इसी तरह अमेरिका की बात कर, इसमें चाइना की बात कर लें, यानी कि बहुत कम जगहों पर ये इस तरह के सब एटॉमिक पार्टिकल एक्सेलरेटर हैं जहाँ एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं। लेकिन जो हम ये चीज़ पढ़ रहे हैं, ये चैप्टर पढ़ रहे हैं, इसके अंदर जो हमारी यानी कि इसमें चार्जेस की ट्रांसफॉर्मेशन होगी वो न्यूक्लियस के बाहर बाहर वाले चार्जेस की होगी। इट्स मीन इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफॉर्मेशन, यानी कि इलेक्ट्रॉन बाहर निकल सकता है या इलेक्ट्रॉन इसमें ऐड हो सकता है, प्रोटॉन नहीं हो सकता। हाँ, प्रोटॉन को कराया जा सकता है, लेकिन प्रोटॉन को कराने के लिए हमें न्यूक्लियर फिजिक्स, पार्टिकल फिजिक्स की तरफ मूव करना पड़ेगा, जिसमें न्यूक्लियस को न्यूक्लि इसमें न्यूक्लियस को तोड़ने के लिए हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए, फिर उसमें से प्रोटॉन निकलेंगे और वो न्यूक्लियर रिएक्शंस की तरफ मूव कर जाएंगे। एनी हाउ, फिलहाल आपको याद रखना है कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होंगे, प्रोटॉन ट्रांसफ़र नहीं होंगे। ठीक हो गया, पहला सवाल, पहला सवाल क्लियर हो गया। दूसरा सवाल यहाँ पे है कि हमारे पास, आपको जानते हैं, दूसरा सवाल यहाँ पर कि आप जानते हैं कि हमारे पास बॉडीज़ नॉर्मली दो किस्म की होती हैं। पहली होती है कंडक्टर, यानी कि कंडक्टर बॉडी होती है, और दूसरा होता है इंसुलेटर। अच्छा, अब इंसुलेटर और कंडक्टर की अगर हम बात करें तो इंसुलेटर वो होता है जिसमें से Charge फ्लो नहीं कर सकता, यानी कि Charge अपने अंदर से इंसुलेटर पास नहीं करवा सकता। और आप ये भी जानते हैं, ये पढ़ चुके हैं कि कंडक्टर अपने अंदर से Charge को फ्लो करा सकता है। दूसरे लफ्ज़ों में कंडक्टर में से करंट इजीली फ्लो कर सकता है, इंसुलेटर में से नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पर जो पूछने वाला क्वेश्चन है वो ये होता है कि अगर फ़र्ज़ करें कंडक्टर है हमारे पास और कंडक्टर, कंडक्टर है न्यूट्रल, और न्यूट्रल से मुराद ये कि इसके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस की तादाद बराबर है। सपोज़ मैं कहता हूँ कि तीन पॉजिटिव Charge हैं और तीन नेगेटिव Charge हैं, यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस की तादाद बराबर है। अगर हम इसके गिर्द कोई भी बॉडी लेकर आएँ तो ये चार्जेस जो यहाँ पर पड़े हुए हैं इनकी ईजिली रीडिस्ट्रीब्यूशन की जाती है। रीडिस्ट्रीब्यूशन हो सकते हैं, यानी कि शफलिंग हो सकती है। शफलिंग से मुराद ये कि पॉजिटिव वाले एक तरफ आ सकते हैं जबकि नेगेटिव वाले दूसरी तरफ जा सकते हैं। ये बात याद रखें। इसके बरक्स ये जो हमारे पास इंसुलेटर है, इंसुलेटर की बात करें तो इंसुलेटर के अंदर ऐसा पॉसिबल ही नहीं होता, याद रखें। क्यों? क्योंकि ये इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टी पाई ही नहीं जाती, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। ये तो बात थी इसकी अंदर अंदर की बात। लेकिन अब अगर बात करें Charge इनकी सरफेस के ऊपर, अगर आउटर सरफेस के ऊपर मौजूद हो तो आउटर सरफेस पे क्या कुछ होता है। फ़र्ज़ कर लें कि इसकी मैं आउटर सरफेस के ऊपर Charge लेकर आया हूँ किसी भी तरह, और इसी तरह इसके इंसुलेटर के ऊपर भी मैं किसी तरह Charge लेकर आया हूँ, तो याद रखें इंसुलेटर के सरफेस के ऊपर जब आप Charge लेकर आए और Charge फ़र्ज़ कर लिया इस जगह पर मौजूद है, ठीक हो गया। क्या है जी, Charge सिर्फ और सिर्फ इस जगह मौजूद है। हम ये कहेंगे कि इंसुलेटर के केस में जिस जगह पर Charge आके रखे हैं वहीं के वहीं रहेंगे, वो यहाँ से इधर उधर मूव नहीं कर सकेंगे। इसके बरक्स अगर कंडक्टर की बात करें तो कंडक्टर की सतह के ऊपर अगर हमने Charge यहाँ पे रखे हैं तो कंडक्टर में चार्जेस यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ नहीं रहेंगे, बल्कि ये चार्जेस पूरी कंडक्टर की सरफेस के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर जाएंगे। ये आपसे MCQ में कंसेप्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से पॉइंट पूछा जा सकता है, तो आपने याद रखना है कि कंडक्टर की सरफेस के ऊपर चार्जेस डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, किसी भी जगह रखें वो पूरी सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, जबकि इंसुलेटर के केस में जितनी जगह पर रखेंगे वो वहीं पर ही पड़े रहेंगे, इधर उधर मूव नहीं करेंगे। ठीक हो गया। तो ये तो हो गए हमारे पास दो पॉसिबल क्वेश्चंस जिन जो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट हमारे पास है कि व्हाट आर द मेथड्स। अच्छा, फिर अब नेक्स्ट ये हमने पढ़ लिया कि एटॉमिक स्ट्रक्चर का Charge से क्या ताल्लुक हो गया। उसके बाद है Methods of charging. Charging के कौन-कौन से मेथड होते हैं। Charge के बॉडी को Charge करने के बेसिकली तीन मेथड होते हैं। पहला मेथड होता है हमारे पास ड्यू टू फ्रिक्शन, दूसरा मेथड है ड्यू टू कंडक्शन और तीसरा मेथड है ड्यू टू इंडक्शन। अगर बात करें हम फ्रिक्शन की, तो फ्रिक्शन वाला मेथड सिर्फ और सिर्फ इंसुलेटर पर लगता है बाय फ्रिक्शन। इसके बाद नेक्स्ट होगा बाय कंडक्शन, बाय इंडक्शन। वो दोनों मेथड बेस्ट कंडक्टर पर लगते हैं, वो इंसुलेटर पर नहीं लगते। तो इट्स मीन इसको सिंपली हम ये देख लेते हैं कि फ्रिक्शन वाले मेथड के जरिए बॉडी को किस तरह Charge किया जा रहा है। इसकी बहुत सी मिसालें हैं। मैं मिसाल लेता हूँ, फ़र्ज़ करें मैं कंघा देता हूँ, कंघा जब देता हूँ, कंघा देने के बाद उस कंघे को किसी भी छोटे कागज़ के टुकड़े के साथ चिपका सकता हूँ। ये फ्रिक्शन हुई, फ्रिक्शन की वजह से उसके उसके ऊपर Charge आ गया। सिमिलरली मैं मिसाल लेता हूँ, एक बैलून है, उसको लेके मैं बालों के साथ रब करके यूँ वाइट बोर्ड के साथ ठहराऊँ तो ईजिली ठहर जाएगा। इस तरह और मिसाल लेते हैं कि अगर मैं बाज़ औक़ात आपने ऐसा देखा होगा कमरे में चल रहे होते हैं और कमरे में चलते हुए आप जब आप कमरे में चलते हैं तो अचानक आपको यहाँ पर शॉक सा लगता है, क्यों, किस वजह से होता है? एक्चुअली जब आप चले तो चलने के दौरान क्या हुआ, उस दौरान फ्रिक्शन हुई और उस फ्रिक्शन की वजह से उसके रगड़ लगी और रगड़ की वजह से आपकी बॉडी Charge होगी। ठीक हो गया। तो ये इसकी चंद एक मिसालें हैं जो कि किसी बॉडी पर Charge आना है ड्यू टू फ्रिक्शन। इसकी एक मिसाल लेते हैं, फ्रिक्शन के अंदर होता क्या है। सपोज मेरे पास ये दो पॉइंटर हैं, ये दो पॉइंटर हैं, इन दो पॉइंटर को अगर मैं रब करता हूँ तो रब करने के दौरान एक पर पॉजिटिव Charge आ जाएगा, एक पर नेगेटिव Charge आएगा। कैसे, हाउ इज इट पॉसिबल? इसका फिनोमेना क्या होता है? देखें, फ़र्ज़ कर लें कि ये पॉइंटर है, इस पॉइंटर के भी बहुत से चार्जेस एटम होंगे और ये वाला पॉइंटर है, इसके भी बहुत से एटम होंगे। ठीक हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, इनमें से उन तमाम एटमों में से मैं चंद एक एक एटम बना देता हूँ। सपोज ये एक एटम है ए और ये एक एटम है किसी दूसरे पॉइंटर का या किसी दूसरी बॉडी का, जिसको मैं बी से ज़ाहिर कर देता हूँ। दो हमारे पास एटम्स हो गए। क्लियर है बात ये? अच्छा, अब उन एटमों में सेंटर में हो गया न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस है जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन अवेलेबल हैं, ये भी दूसरे उसका न्यूक्लियस है जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन अवेलेबल हैं और इसके गिर्द रिवॉल्व कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन, यहाँ भी इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे हैं और इधर भी इसके गिर्द भी इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे हैं। ठीक हो गया, दोनों की इलेक्ट्रॉन की रेवोल्यूशन है। अब जो ही हमने इनको रब किया तो रब करने के दौरान क्या हुआ, रब करने के दौरान इस दौरान यहाँ पर क्या पैदा हो गई, इस दौरान यहाँ पर हीट पैदा हो गई और फ्रिक्शन के दौरान हीट पैदा हुई और यही हीट, इसी हीट की वजह से क्या हुआ, इसी हीट मिलने की वजह से अब इन दोनों में से, सिंपल सी बात यह है कि इन दोनों में से अगर आप बात करें, ये दरमियान में पॉजिटिव Charge है न्यूक्लियस पर, इसमें भी न्यूक्लियस पर पॉजिटिव Charge है, इनके दरमियान भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इनके दरमियान भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। अब इनमें से जिसमें जिन, जिस एटम के न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगी, ठीक हो गया, उसमें से इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा और जिसमें ज़्यादा होगी वहाँ से निकलकर दूसरे में इलेक्ट्रॉन एंटर हो जाएगा। या इतने मुश्किल कंसेप्ट में जाने की बजाय सादा सी बात याद रखें कि वो बॉडी जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी ज़्यादा, समझ आ गई बात ये, याद रखें जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी ज़्यादा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है कि property of a body to pull the electron from the nearby atom, यानी कि किसी भी एटम की प्रॉपर्टी किसी दूसरे एटम से इलेक्ट्रॉन को खींचने की। ठीक हो गया। तो अब उससे फ़र्ज़ कर लें कि ये वाला ए एलिमेंट है और ए एलिमेंट की यानी ए एटम है और ए एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, इट्स मीन इसके पास ज़्यादा एबिलिटी है कि यहाँ वाले इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच ले।
ठीक हो गया। और जब ये यहाँ वाले इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, शुरू शुरू में इसके प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बराबर थे, इसमें भी इसके प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बराबर थे। जो इसने इलेक्ट्रॉन खींचे, इलेक्ट्रॉन खींचने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होने का मतलब यह है कि इसके अंदर इलेक्ट्रॉन की तादाद प्रोटॉन के मुकाबले में ज़्यादा हो गई। इसका मतलब वो वो एटम जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा, वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा, उसमें इलेक्ट्रॉन की तादाद बढ़ जाएगी, और जिसके में इलेक्ट्रॉन की तादाद बढ़ेगी उसके ऊपर नेट नेगेटिव Charge आ जाएगा। इसके बरक्स अगर बात करूं बी की, और अब बी में क्या होगा, बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, और जब बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है इसका मतलब इसमें से इलेक्ट्रॉन निकले हैं। जब इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, अब यहाँ प्रोटॉन की तादाद इलेक्ट्रॉन के मुकाबले में ज़्यादा हो गई है, इसका मतलब अब ये इलेक्ट्रॉन कम हो गए और प्रोटॉन की तादाद ज़्यादा हो गई, तो पता लगा कि इसके ऊपर नेट कौन सा Charge आ गया, पॉजिटिव Charge आ गया। अच्छा, अब यहाँ बच्चे अक्सर कंफ्यूज रहते हैं, उनकी कंफ्यूजन क्या होती है। सपोज हमने ये ए वाली बॉडी कहा, सपोज इस पर नेगेटिव Charge आ गया, इसके ऊपर पॉजिटिव। जब हम ये कहते हैं कि एक बॉडी के ऊपर नेगेटिव Charge आ गया तो इसका मतलब है कि ये इसमें सारे के सारे नेगेटिव चार्जेस हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। किसी भी बॉडी पर नेगेटिव Charge का मतलब ये होता है कि उसके अंदर नेगेटिव चार्ज पार्टिकल यानी कि इलेक्ट्रॉन्स की तादाद पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल यानी कि प्रोटॉन से ज़्यादा है। सिंपल सी बात है। सिमिलरली जब हम कहते हैं ना किसी बॉडी पर कि पॉजिटिव Charge, इसका मतलब ये नहीं कि सारे के सारे उस एटम में पॉजिटिव चार्जेस है, नहीं, बल्कि उस एटम में पॉजिटिव चार्जेस यानी प्रोटॉन की तादाद इलेक्ट्रॉन के मुकाबले में ज़्यादा है। This is charge production due to friction. Friction की वजह से किसी बॉडी पे Charge आना होता है। सिंपल सी लॉजिक है, कोई इतने बड़े इसके अंदर ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, सिंपल सी बातें आपने याद रखनी है। उसके बाद हमारे पास सेकंड मेथड होता है बाय बाय conduction. By conduction यानी कि कंडक्शन से मुराद क्या है? कंडक्शन से मुराद ये है कि टच करके, किसी चीज़ के साथ टच करके उसको कंडक्ट कर, यानी कि कॉन्टैक्ट में लाकर। सपोज हमारे पास ये एक बॉडी है और ये बॉडी इनिशियली तौर पर सपोज हमारे पास न्यूट्रल बॉडी है, यानी इसके ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस की तादाद बराबर है, फ़र्ज़ कर लेते हैं ये इनिशियली तौर पर न्यूट्रल है। अच्छा, अब न्यूट्रल बॉडी के करीब कोई भी Charge बॉडी लेकर आते हैं, सपोज एक Charge बॉडी है पॉजिटिवली चार्ज बॉडी, और पॉजिटिवली चार्ज बॉडी इसके ऊपर रब कर दिए, टच कर दिए। टच करने से क्या होगा? टच करने पर इसमें मौजूद पॉजिटिव चार्जेस जो हैं वो इधर ट्रांसफ़र हो जाएंगे। इट्स मीन इसके अंदर क्या होगा? इसके अंदर पॉजिटिव चार्जेस की तादाद एज अ होल नेगेटिव के मुकाबले में ज़्यादा हो गई। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब इसके ऊपर as a whole positive charge आ गया।
सिमिलरली अब ज़रूरी नहीं है कि मैं सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिवली Charge बॉडी लेकर आऊँ, मैं नेगेटिवली Charge बॉडी भी लेकर आ सकता हूँ। सपोज मैं इसके करीब कोई नेगेटिवली Charge बॉडी लेकर आऊँ, फिर क्या होगा? फिर भी यही फिनोमेना होगा। जिस वक्त मैं नेगेटिव Charge बॉडी लेकर आऊँगा तब क्या होगा, तब यहाँ से नेगेटिव चार्जेस इसमें ट्रांसफ़र हो जाएंगे। और नेगेटिव चार्जेस ट्रांसफ़र होने का मतलब ये है कि अब इस केस में नेगेटिव चार्जेस की तादाद पॉजिटिव के मुकाबले में ज़्यादा हो गई और इसके ऊपर एज अ होल नेट कौन सा Charge आ गया, एज अ होल इसके ऊपर नेट नेगेटिव Charge आ गया। ठीक हो गई बात, ये सिंपल सी बातें हैं, कोई इसमें मुश्किल बात नहीं है। अच्छा, बाय कंडक्शन फिनोमेना की अगर हम बात करें तो बाय कंडक्शन फिनोमेना से एक MCQ बनती है। MCQ की बात कर रहे हैं जी कि कैसी MCQ पूछी जाएगी। वो आपको कह सकता है कि सपोज हमारे पास ये दो बॉडीज़ हैं, एक बॉडी ए और दूसरी बॉडी बी, ठीक हो गया। अब जब ये बॉडी ए की बात करूं तो बॉडी ए पर सपोज इसके ऊपर टेन कूलम Charge है, सपोज इसके ऊपर ज़ीरो कूलम Charge है, फ़र्ज़ कर लेते हैं। अब क्या किया, इन दोनों बॉडीज़ को आपस में टच किया, ये दोनों बॉडीज़ टच हो गई, टच होने के बाद इनको सेपरेट कर लिया। अब बताएं जी कि जब सेपरेट हमने किया तो इसके ऊपर कितना Charge आ जाएगा। याद रखें तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली टच करने के बाद जब सेपरेट किया तो इसके ऊपर टोटल टेन है, नेट Charge टोटल बराबर रहना है, Conservation of charge रहनी है, आगे प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे। तो एनी how आपने यही समझना है इसके ऊपर फाइव कूलम Charge आ जाएगा, इसके ऊपर फाइव कूलम Charge आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से इसमें से MCQ पूछी जाती है। उसके बाद नेक्स्ट हम देख रहे हैं कि लास्ट किस्म का मेथड है और इस, इस मेथड का नाम होता है बाय Electrostatics Induction. अच्छा, कंडक्शन वाला फिनोमेना डेली लाइफ में कहाँ यूज़ होता है? डेली लाइफ में सिंपल सी बात है, आप क्या करें, आप एक कैपेसिटर ले लें, पंखे वाला कैपेसिटर उतार लें और पंखे वाला कैपेसिटर उतारने के बाद उसकी दोनों तारों को स्विच के अंदर लगा दें। स्विच में लगाने के बाद बाहर निकाल लें, आराम से आपने ये काम करना है। और बाहर निकालने के बाद अब आपने डेमो के तौर पर देखना है कि वो चा-, वो कैपेसिटर Charge हुआ है या नहीं हुआ। क्यों, आपने क्या किया है, तारों को आपने टच किया उसके साथ, बोर्ड में लगाया, बोर्ड में लगाने के बाद अब आपने उस कैपेसिटर की तारों को आपस में ज्वाइन कर लेना है। आपको नज़र आएगा कि उन कैपेसिटर की तारों में को ज्वाइन करने पर स्पार्किंग प्रोड्यूस होगी। हालांकि पहले जब आपने टच किया था उस वक्त स्पार्किंग प्रोड्यूस नहीं हुई थी। इसका मतलब ये था कि कैपेसिटर Charge हो चुका है and this charging of capacitor is due to conduction. ठीक हो गया। इस तरह के मेथड क्या कहलाता है, बाय कंडक्शन कहलाता है। सिमिलरली एक और मेथड होता है, last one method, by induction. By induction यानी कि इंडक्शन मेथड की वजह से भी हम इसको करते हैं कि इंडक्शन मेथड क्या होता है जिसकी वजह से बॉडी को हम Charge कर रहे हैं। तो इंडक्शन मेथड क्या है जी, इंडक्शन मेथड में सिंपली ये होता है कि फ़र्ज़ कर लें हमारे पास एक एटम है और ये एक इंडक्शन मेथड है जिसमें एक एटम है जी, और इनिशियल तौर पर ये जो बॉडी है यानी कि एटम पड़ा हुआ है, ये सिंपली एक बॉडी है, ये न्यूट्रल है, इसके अंदर नंबर ऑफ पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस की तादाद बराबर है। इनिशियली तौर पर हम ये देखते हैं। अब क्या होगा, होगा ये कि जो ही, याद रखें सिंपल सा बात, फ्रिक्शन का जो प्रोसेस है ये किसके लिए होगा, ये इंसुलेटर के लिए होगा, याद रखें। और इंसुलेटर के लिए मैंने आपको बता दिया कि जब हम इंसुलेटर की बात करते हैं तो बॉडी जो है उसकी सरफेस के ऊपर एक ही जगह रहती है, वो इधर उधर मूव नहीं करती। जबकि इसकी बात करें तो ये किसके लिए वैलिड होगा, ये बेस्ट कंडक्टर के लिए वैलिड होगा। और बेस्ट कंडक्टर का मतलब यह है कि बेस्ट कंडक्टर के सरफेस के ऊपर भी चार्जेस डिस्ट्रीब्यूट मुकम्मल हो सकते हैं और इसके अंदर भी शफलिंग ऑफ चार्जेस हो सकती है, और इस शफलिंग ऑफ चार्जेस को हम कहते हैं पोलराइजेशन कहा जाता है। बहरहाल उसके बाद है by induction. By induction method भी बेस्ट कंडक्टर के लिए वैलिड होगा, याद रख लें, it is also valid for best conductor. ये भी हमारे पास बेस्ट कंडक्टर के लिए वैलिड होगा, इंसुलेटर के लिए वैलिड नहीं होगा। अच्छा, अब बाय इंडक्शन मेथड से हम क्या कर रहे हैं, फर्ज करें ये हमारे पास एक बॉडी है जो कि कंडक्टर है, इसके करीब, और इसमें इंडक्शन मेथड में किसी भी Charge बॉडी को टच नहीं करना, विदाउट टचिंग ये फिनोमेना होता है। अब इस, इस प्रोसेस में क्या होता है, इस प्रोसेस के अंदर हम क्या करते हैं, एक Charge बॉडी लेकर आते हैं। सपोज ये एक पॉजिटिवली Charge बॉडी है, जो ही मैं इसके करीब लेकर आया, अब क्या होगा, पॉजिटिव Charge बॉडी इसके करीब लेकर आने पर फिनोमेना ये हुआ कि इसके अंदर मौजूद नेगेटिव चार्जेस एक साइड पर आ गए, शफल कर गए, एक तरफ चले गए, और इसमें मौजूद पॉजिटिव चार्जेस इसकी दूसरी साइड पर चले गए, ये दूसरी साइड पर शफल हो गए, यानी कि रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्जेस हो गई। और इस रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्जेस का नाम क्या होता है, it is also, it is called as polarization. यानी कि इसमें यूँ समझ लें कि पोल्स बन गए, दो अलग साइडों पर दो मुख्तलिफ किस्म के चार्जेस सेपरेट हो चुके हैं, पोलराइजेशन हो चुकी है। अच्छा, अब अभी आपने इस पॉजिटिव Charge बॉडी और इस न्यूट्रल बॉडी को छेड़ना नहीं है, याद रख लें, ठीक हो गया। अब आपने क्या करना है, अब आपने करना ये है कि इसको, ये ज़मीन है हमारे पास, सपोज वैसे ज़मीन इतनी छोटी नहीं होती, ज़मीन काफ़ी बड़ी होती है, फ़र्ज़ कर लें कि ये हमारे पास अर्थ है, ठीक है जी। अच्छा, अब आपने क्या करना होगा अगले स्टेप में, अगले स्टेप में आपने एक तार ले लेनी है, कंडक्टिंग वायर ले लेनी है, और उस कंडक्टिंग वायर को अर्थ के साथ कनेक्ट कर देना है, यानी ग्राउंड कर देना है, ग्राउंड का फिनोमेना। अच्छा, अब ग्राउंड फिनोमेना के दौरान क्या होता है, सबसे पहले ये देखें कि हमारी जो अर्थ है ना, अर्थ सोर्स भी है और सिंक भी है, सोर्स भी है एंड सिंक भी है, किसका, चार्जेस का।
Charge का। कैसे? जिस तरह मैं मिसाल देता हूँ, अर्थ पानी का भी सोर्स सिंक है। जैसे आप जितना मर्जी चाहें पानी उसमें डालें और जितना मर्जी चाहें पानी उसमें से निकाल लें। सिमिलरली अर्थ एक Charge का भी सोर्स सिंक है, आप जितना मर्जी चाहें इसमें से चार्जेस यानी इलेक्ट्रॉन निकाल लें और जितना मर्जी चाहें चार्जेस या इलेक्ट्रॉन इसके अंदर एंटर कर दें। और एक पॉइंट यहाँ याद रखें, यहाँ Neutralization of charge की बात कर रहा हूँ कि Neutralization of charge का कंसेप्ट आपको बता रहा हूँ। Neutralization of charge का कंसेप्ट होता है कि charge always move from higher concentration to lower concentration. याद रखें, Charge क्या होगा? Charge हमेशा हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाएगा। अब ज़मीन पर इलेक्ट्रॉन्स की तादाद बहुत ज़्यादा है, it's mean यहाँ पर जो कंसंट्रेशन है वो हाई है, जबकि इस जगह पर जो नेगेटिव चार्ज की कंसंट्रेशन है वो लो कंसंट्रेशन है। अब मुझे खुद बताएं कि चार्जेस ने कहाँ से मूव करना है? हाई कंसंट्रेशन टू लो की तरफ। इसका मतलब यहाँ से इलेक्ट्रॉन यूँ फ्लो करते जाएंगे जो कि इस बॉडी की तरफ जाएंगे। कब? जब हम तार लगाएंगे। अब क्या होगा, जब इसमें, इसमें से इलेक्ट्रॉन मूव करते जाएंगे, इलेक्ट्रॉन मूव करने का मतलब क्या है कि उसके ऊपर ऑलरेडी पहले कौन सा Charge था, समझ, यानी कि इसके ऊपर जब इलेक्ट्रॉन चले गए, इलेक्ट्रॉन चले जाने के बाद यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स का इजाफा होता गया। अब इससे आपको क्या अंदाज़ा हो गया कि आप अब जब ये इस तरफ इलेक्ट्रॉन चले गए, इलेक्ट्रॉन जाने के बाद आपने इसको क्या कर देना है, सेपरेट कर देना है। सेपरेट करने के बाद अब इसके ऊपर चार्जेस की तादाद बढ़ चुकी है, चार्जेस बढ़ गए। अब वो जो इलेक्ट्रॉन जो गए थे वो इस पॉजिटिव के साथ न्यूट्रलाइज हो जाएंगे, एज आ होल नेट इसके ऊपर चार्जेस बच जाएंगे। और उसके बाद आपने इस Charge बॉडी को भी करीब लेकर दूर लेकर चले जाना है। यूँ पता लगा कि इस बॉडी के ऊपर as a whole net charge produce हो गया। तो हम कह सकते हैं कि हमने बगैर टच किए इस बॉडी के ऊपर Charge प्रोड्यूस करवा लिया। तो ये हमने देख लिया कि बाय इंडक्शन मेथड किस तरह हम इसको Charge कर सकते हैं। अच्छा, बाय इंडक्शन मेथड के बाद अब एक और यहाँ से, उम, MCQ आता है कि बताएं इनमें से कौन सा श्योर टेस्ट है of charge on a body, यानी किसी भी बॉडी पर Charge होने का जो श्योर टेस्ट है वो क्या है। Which is the sure test of charge on a body. Sure test यानी कि किस टेस्ट के ज़रिए हम यकीनी तौर पर कह सकते हैं कि इस बॉडी के ऊपर Charge है या नहीं है। तो सिंपल सी बात है, अगर मैं यही वाली मिसाल ले लूँ और इस वाली मिसाल में मैं एक बॉडी ले लेता हूँ जो बॉडी निचली तौर पर न्यूट्रल है, इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस की तादाद बराबर है निचली तौर पर। क्लियर हो गई बात ही। अच्छा, अब इसके करीब मैं कोई भी Charge बॉडी लेकर आता हूँ, सपोज़ मैं इसके करीब पॉजिटिवली Charge बॉडी लेकर आ रहा हूँ। पॉजिटिवली Charge बॉडी लेकर आने पर क्या होगा? पॉजिटिवली Charge बॉडी लेकर आने पर होगा ये कि इसके अंदर मौजूद ये जो नेगेटिव वाले चार्जेस हैं ये एक तरफ आ जाएंगे और जो पॉजिटिव वाले हैं वो दूसरी तरफ चले जाएंगे। अब यहाँ क्या फील होगी हमें? यहाँ पर हमें अट्रैक्शन फील होगी।
अट्रैक्शन फील होगी। इसके बरक्स अब मैं ये पॉजिटिव Charge बॉडी नहीं लेता, मैं यहाँ पर नेगेटिव Charge बॉडी ले लेता हूँ। नेगेटिव Charge बॉडी लेने पर क्या होगा? नेगेटिव Charge बॉडी लेने पर होगा ये कि इसके अंदर मौजूद जो पॉजिटिव वाले चार्जेस हैं वो अब इस तरफ आ जाएंगे, जबकि नेगेटिव वाले चार्जेस हैं वो इस तरफ चले जाएंगे। अब ये फिनोमेना हो जाएगा। अब भी क्या होगा? अब भी क्या चीज़ फील होगी? अब भी अट्रैक्शन फील होगी। यहाँ से पता क्या लगा? यहाँ से पता लगा कि मैं कोई पॉजिटिव Charge बॉडी लेकर जा रहा हूँ न्यूट्रल बॉडी के करीब, या नेगेटिव Charge बॉडी लेकर जा रहा हूँ, दोनों केसेस में अट्रैक्शन हो रही है। तो पता लगा कि attraction is not the sure test of a charge on a body. किसी बॉडी पर अट्रैक्शन जो है वो उसके श्योर टेस्ट को रिप्रेजेंट नहीं करती। अब इसके बरक्स क्या करता हूँ, एक और सिचुएशन ले लेता हूँ। इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग क्या है, इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग हमारे पास एक बॉडी है और उस ये बॉडी इनिशियली तौर पर न्यूट्रल यानी कि Charge बॉडी है, पॉजिटिवली Charge बॉडी है, ठीक हो गया। अब इसके करीब मैं एक पॉजिटिवली Charge बॉडी लेकर चला गया। अब क्या होगा, दोनों पॉजिटिवली Charge बॉडी एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो पता लगा कि अगर इसके ऊपर ऑलरेडी उसी जैसा Charge जो यहाँ पर मौजूद था, तो इससे पता लगा कि रिपल्शन से फील हो रहा है कि इसके ऊपर कोई ना कोई ऑलरेडी Charge अवेलेबल है। लेकिन इससे पहले हमने क्या देखा कि बॉडी न्यूट्रल थी लेकिन फिर भी अट्रैक्ट कर रही थी। तो पता लगा कि attraction is not the sure test of charge on a body. किसी बॉडी पर जो श्योर टेस्ट है वो कौन सा होगा, repulsion is the sure test of charge on a body. ठीक है जी, तो ये भी MCQ के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने बात याद रखी।